डेरा सच्चा सौदा प्रमुख बाबा गुरमीत राम रहीम के लिए राहत की खबर है। डेरे के पूर्व मैनेजर रंजीत हत्याकांड मामले में डेरा मुखी को हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिली है। हाईकोर्ट ने सी बी आई कोर्ट के फैसले को रद्द कर दिया है। इस मामले में डेरा मुखी सहित पांच दोषियों को बरी किया है। जानकारी के अनुसार बाईस साल पुराना यह मामला है, जिसमें उन्नीस साल बाद सी बी आई कोर्ट ने डेरा मुखी राम रहीम को दोषी करार दिया था। राम रहीम फिलहाल जेल में बंद है और पत्रकार हत्याकांड और साध्वी रेप केस में उसे सजा हुई है। दरअसल दस जुलाई दो हज़ार दो का यह मामला है। डेरे के प्रबंधन समिति के सदस्य रहे कुरुक्षेत्र के रंजीत सिंह की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। डेरा प्रबंधन को शक था कि रंजीत सिंह ने साध्वी यौन शोषण की गुमनाम चिट्ठी अपनी बहन से ही लिखवाई थी। पुलिस जांच से असंतुष्ट रंजीत सिंह के बेटे जगसीर सिंह ने जनवरी दो हज़ार तीन में हाईकोर्ट में याचिका दायर कर सी बी आई जांच की मांग की। उसके बाद मामला सी बी आई को सौंपा गया था और फिलहाल अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में डेरा मुखी सहित पांच आरोपियों को दोषी करार दिया गया। इस मामले में दो हज़ार सात में कोर्ट ने आरोपियों पर आरोप तय किए थे। हालांकि शुरुआत में इस मामले में राम रहीम का नाम नहीं था, लेकिन साल दो हज़ार तीन में जांच सी बी आई को सौंपी गई। फिर दो हज़ार छह में राम रहीम के ड्राइवर खट्टा सिंह के बयान पर डेरा प्रमुख को आरोपियों में शामिल किया गया। इस मामले में हाईकोर्ट की तरफ से सजा रद्द करने के बाद भी डेरा मुखी गुरमीत राम रहीम सिंह जेल में ही रहेगा, क्योंकि दो साध्वियों के यौन शोषण मामले में उसे बीस साल और छात्रपति हत्याकांड में उम्र कैद की सजा सुनाई गई है, जिसे वह काट रहा है। राम रहीम को पच्चीस अगस्त दो हज़ार सत्रह को सी बी आई की विशेष अदालत ने इन मामलों में दोषी करार दिया था। कुरुक्षेत्र के रहने वाले डेरे के मैनेजर रंजीत सिंह की दस जुलाई दो हज़ार दो को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। इसकी पुलिस जांच हुई, लेकिन डेरे को क्लीन चिट दे दी गई। रंजीत का परिवार संतुष्ट नहीं था। पुलिस जांच से असंतुष्ट रंजीत के बेटे जगसीर सिंह ने जनवरी दो हज़ार तीन में हाईकोर्ट में याचिका दायर कर सी बी आई जांच की मांग की। उन्नीस साल के बाद अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में डेरा मुखी समेत पांच आरोपियों को दोषी करार दिया गया, जिसके बाद सी बी आई ने इन्हें उम्र कैद की सजा दे दी। The Nagari media के लिए संदीप अग्रवाल की रिपोर्ट।